हेलो विद्यार्थियों, टारगेट विद लक्ष्य की इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में class 12th गणित के प्रश्न पत्र के बारे में बताऊंगा, यानी कि जो गणित का प्रश्न पत्र होता है इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, कितने क्वेश्चन आते हैं, इसके अलावा कौन सा क्वेश्चन कितने अंक का होता है, इसके अलावा जो है किस चैप्टर से कितने अंक आता है, ये सभी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इसलिए आप लोग ये वीडियो जो है पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो इसमें ध्यान दीजिए, इसमें जो इकाई दी गई, ध्यान दीजिए, पहली इकाई है संबंध तथा फलन। इस इकाई में आपके दो अध्याय हैं टोटल, एक संबंध तथा फलन और दूसरा है प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन। इससे जो है टोटल आपका दस अंक का पेपर आएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए, दूसरी इकाई है आपकी बीजगणित, इसमें भी आपके यहाँ पर दो अध्याय हैं, एक है आपका आव्यूह और इसके अलावा दूसरा होता है यहाँ पर सारणिक। इन दोनों से कितने अंक आएगा, तेरह अंक आएगा। और इसके बाद जो तीसरी इकाई है इसमें जो है टोटल पाँच अध्याय दिए गए हैं और इन पांचों अध्यायों से जो है टोटल चौवालीस अंक का पेपर आएगा। इसके बाद जो आपकी चौथी इकाई है यानी कि सदिश तथा त्रिविमी ज्यामिति, इसमें भी आपके दो अध्याय दिए गए हैं और इन दोनों अध्यायों से यहाँ पर सत्रह अंक आएगा। इसके अलावा पांचवी इकाई है रैखिक प्रोग्रामन, इससे जो है केवल छः अंक आएगा। इसके अलावा इसमें एक इकाई है छठवीं यानी कि जो है प्रायिकता, ये है आपके यहाँ पर छठवीं इकाई प्रायिकता, और इससे जो है टोटल दस अंक का पेपर आएगा। इस प्रकार यहाँ पर आपका जो पेपर होगा टोटल वो सौ अंक का होगा, यानी कि जो पेपर में क्वेश्चन आएंगे वो सौ नंबर के आएंगे। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें भी आपका एक ही अध्याय है, इसमें भी आपका एक ही अध्याय है। इस प्रकार टोटल अध्याय जो बनेंगे आपके पाँच, दो सात, दो नौ, दो ग्यारह, एक बारह, एक तेरह, यानी कि टोटल तेरह अध्याय दिए गए हैं इसमें से। और इन तेरह अध्यायों में ध्यान दीजिए आपके ये दो अध्याय समाप्त हो चुके हैं। इसके अलावा बीजगणित के दो अध्याय जो है समाप्त हो चुके हैं और यहाँ पर जो कलन दिया गया है इस कलन में जो है यहाँ पर दो अध्याय लगभग समाप्त हो चुके हैं, इतने आपके यहाँ पर समाप्त हो चुके हैं। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखे हैं तो इन सभी वीडियो की प्लेलिस्ट का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। और यहाँ पर अगर हम लोग मैथ के पेपर की बात करें तो इसमें जो है टोटल नौ क्वेश्चन आते हैं। पेपर में कितने क्वेश्चन होंगे, टोटल नौ क्वेश्चन होंगे। जो आपका पहला क्वेश्चन होता है ये बहुविकल्पी होता है और इसमें टोटल पाँच क्वेश्चन होते हैं और सभी क्वेश्चन जो है एक एक नंबर के होते हैं, तो यहाँ पर ये पाँच नंबर का हो जाएगा। इसके अलावा जो दूसरा क्वेश्चन होता है इसमें भी एक एक नंबर के जो है पाँच क्वेश्चन होते हैं, यानी कि ये क्वेश्चन जो है अति लघुत्तरीय होते हैं, यहाँ पर भी आपको पाँच नंबर मिल जाएंगे। इसके अलावा जो तीसरा क्वेश्चन होता है इसमें जो है दो दो नंबर वाले चार क्वेश्चन होते हैं, यानी कि चार क्वेश्चन जो है दो दो नंबर के होते हैं, तो यहाँ से आपको मिलेंगे आठ नंबर। इसके अलावा जो चौथा क्वेश्चन होता है इसमें भी दो दो नंबर वाले चार क्वेश्चन होंगे, तो यहाँ से भी आपको आठ अंक मिलेंगे। इसके अलावा जो पांचवा क्वेश्चन होता है, इसमें जो है पाँच पाँच अंक वाले पाँच क्वेश्चन होते हैं। यहाँ पर आपको पाँच क्वेश्चन करने होंगे पाँच पाँच अंक के, तो ये टोटल हो जाएंगे पच्चीस अंक के। इसके अलावा इसमें याद रखिएगा, यहाँ पर ये जो क्वेश्चन आएंगे इसमें टोटल आपको छः क्वेश्चन दिए जाएंगे और छः में कोई पाँच करना होगा। इस क्वेश्चन नंबर पाँच में आपको टोटल छः क्वेश्चन दिए जाएंगे, इसमें से आपको कोई पाँच करना होगा और सभी पाँच पाँच अंक के होंगे। इसके बाद जो छठवां क्वेश्चन है, इसमें भी आपको टोटल छः क्वेश्चन दिए जाएंगे, उन छः में आपको कोई पाँच करने हैं जिसमें से सभी पाँच पाँच अंक के होंगे, तो यहाँ पर भी आपको पच्चीस अंक मिलेंगे। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर सात, आठ और नौ है, इन सभी में जो है आपको एक एक क्वेश्चन करना होगा और सभी में दो दो दिए जाएंगे, यानी कि सात आठ नौ इन तीनों में जो है यहाँ पर आपको दो दो क्वेश्चन दिए जाएंगे और सभी में जो है एक एक क्वेश्चन करना होगा। और यहाँ पर जो क्वेश्चन होगा वो आठ अंक का होगा, यानी कि इन तीनों क्वेश्चन को मिला के यहाँ पर आपको चौबीस अंक मिलेंगे। यहाँ पर इन तीनों क्वेश्चन से आपको मिल जाएंगे चौबीस अंक। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सात, आठ और नौ ये तीनों बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। इसमें दो दो क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे और एक एक जो है यहाँ पर करना होगा। यहाँ पर जो लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं ये ज़्यादातर आव्यूह से आता है। आव्यूह में आपको समीकरण हल करना बताया गया आव्यूह से, ये क्वेश्चन एक अक्सर आ जाता है, तो इसलिए आप लोग यहाँ पर एक लॉन्ग क्वेश्चन जो है आव्यूह से जरूर आएगा, तो इसलिए आप लोग आव्यूह चैप्टर जो है इसे पूरा अच्छे से तैयार कर लीजिए। यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन है वो मैंने सारे एनसीईआरटी बुक के सॉल्व करा दिए हैं और उन सभी वीडियो की प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से जाकर वो सारे वीडियो देख सकते हैं। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।